आप देख रहे हैं तेश कवर 24 और जारी है खबरों का सिलसिला मंगलवार को भपाल में आयोजित संत समागम में कांग्रेस के कदावर नेता दिगविजय सिंग के विवादित बयान ने एक बार फिर राजनैतिक गलियारे में आग लगा दी है दरासल दिगविजय सिंग ने आयोजित करकरन के दोरान हजारों के हजाग की दादाव्य उपस्तित संतों के सामने भगवा वस्त्र को लेकर विवादित बयान दिया है उन्होंने कहा कि भगवा वस्त्र पहन कर लोग चूरन बेच रहे हैं भगवा वस्त्र पहन कर बलातकार हो रहे हैं मंदिरों में बलातकार हो रहे हैं क्या यही हमारा धर्म है हमारे सनातर धर्म को जिन लोगों ने बदनाम किया है उन्हें इस्वर भी माफ नहीं करेगा भगवा वस्त्र पहतकर बलातकार हो रहे हैं मंदिरों में बलातकार हो रहे हैं हमारे सनात्त धर्म को जिन लोग उन्हें बद्राम किया है उन्हें इश्वर की मात नहीं करेगा दरासल दिवजय सिंग के इस बयान के बाद राजनेतिक गलियारे में आग लग गई है और विजेपी हमलावर हो गई है दिवजय के बयान पर पयाटवार करते हुए विजेपी नेता रजनीश अगरवाल ने कहा कि दिखुजेज सिंग राजनीत में कौन सी मिस्नरी के एजंडे का खेल खेल रहे हैं हिंदूओं और हिंदूओं के संतों को अपमातित कर रहे हैं उन्होंने कहा कि अगर कोई अपराधी अपराध कारोपी है तो उससे पूरे भगवाधारी संदिख्ध नहीं हो जाते हैं